जय जगरनात आप सबका स्वागत है मेरी चैनल जिले स्पाइस बॉक्स में अभी 14 जन्वरी को मकर संक्रांती आने वाली है और साल का पहला तेवहर होता है और पूरी नर्थ में 14 जन्वरी को खिचडी के नाम से बोला जाता है और यहां पे हर घर घर में खिचडी बनती है और सबके घर पे अलग-अलग तरह की खिचडी बनती है तो इसी खिचडी को बनाते हुए आज हम बनाएंगे हिमाचल प्रदेश की एक फेमस खिचडी की रेसीपी तो ये खिचड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप चावल लिया है और आधा कप उड़त की दाल लिया है तो इसका रेशियो यही है एक कप चावल की चावल तो आधा कप उड़त की दाल उड़त की दाल यहाँ पे मैंने साबुत उड़त की दाल लिया है और यह चमच हल्दी एक बड़ा चमच नमक और यहां पे एक इंच टुकड़ा अध्रक लिया यहाँ जिसको मने बारी काट लिया है इसको इहां पे ग्रेट करके नहीं लेंगे बारी काट लियए और दोतेज़ पत्ता लेंगे अभी हम तड के के लिए भी मैं दिखाती हूँ यहां पे मैंने एक तिहाई छोटा चमच हींग और एक छोटा चमच जीरा दो बड़े चमच घी और उसके साथ हम लेंगे दो सुखी लाल मिर्च और एक हरी मिर्च तो है एक हरी मिर्च को आप देख सकते हैं मैं चीरा लगा दिया है यह हम हो आपानी दाल रहे को मतलब आधे ourख कब दाल में हम देख का पानी डालेंगे और जाल में और उसके साथ यहां पर हम अहलडी और नमक और नमक के साथ हम क्या करेंगे आपानीव ना सी दढूल देंगे मैं टेजबons ध1 प परर छिए दो और ग्यास के तरफड़े देख में क्या करूंगी flame on करूंगी और ग्यास on करके मुझे अभी pressure cooker को ग्यास पर चड़ाना है और medium flame पर मुझे इसको दो whistle आने देना है तो जब तक whistle आ रही है चलिए चावल को धो लेते हैं तो यहां पर मैंने एक कप जो चावल सुना मसुरी चावल लिया है उसको दो से तीन ब मारा थोड़ा से ठंडा होने में टाइम लगेगा तो दिखिए अभी मेरा city आ गया है अभी मुझे दो whistle medium मतलब medium flame पर लाने के बाद मैं flame को slow कर दूंगी और 10 minute low flame पर इसको पकाऊंगी मैंने दाल को भीगया नहीं था ना उसलिए तो अभी आप इसको पहले cooker खोलने से पहल है मैं आपको दिखाती हूं लेकिन दाल मेरा ज्यादा गला नहीं है हमें इसी स्टेश पर ही दाल चाहिए तो देखे दाल हमारा कैसे मतलब खुले-खुले मतलब पुरे अच्छे से पका हुआ है फूल भी गया है और थोड़ा सा पानी भी बचा हुआ है जो देड़ का पा अद्रक की टुकड़े हैं उसको भी डाल देंगे और अद्रक के साथ जो खड़ी गरम मसाले थे इसको भी डाल देंगे खड़ी गरम मसाले अप्सनाल हैं आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं और इसके साथ मैं यहां पर दो कप पानी डालूंगी मैं जिस कब से दाल के जाएगा तो हम यास को बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा होने के लिए हम छोड़ देंगे अब देखिए मैंने स्विच आफ कर दिया है और कुकर को ठंडा होने छोड़ दिया था लेकिन कुकर खोलने से पहले फिर से मैं चेक कर रही हूं अभी मेरी कुकर ठंडी हो गई है तो अभी हम खोल के अभी मैं आपको खिचडी दिखाती हूँ मेरा किष्टेस पर है ये दिखे मेरा अच्छे से चावल और दाल पक गए हैं पहले ये तेजपत्ते को हटा देते हैं अभी इसका और कोई काम नहीं है तो मैंने अभी जो दोनों तेजपत्ते डाले थे उन दोनों को मैंने अभी हटा दिया है अभी हटाने के बाद हम इसको एक बार ना अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेंगे ये खिचडी हिमालचल प्रदेश की बहुत ही फेमस खिचडी है और इसके साथ मेरा गहरा रिष्टा है मैं इसको बहुत पसंद करती हूँ दीखिए मैंने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है और अभी इसको मैं दुसरे फ्लेम में सिफ्ट कर देती हूँ और अभी इसमें मैं मतलब तड़का प्यान लगाती हूं तड़का लगाने के लिए और प्यान में हम यह दो बड़े चमच घी डालेंगे जब घी गरम हो जाए देखिए घी डाल रही हूं घी डालने के बाद हमें इसको घी को गरम होने देंगे जब घी अच्छे से गरम हो जाए उसमें यहींग जीरा और सुखी लाल मिर्च और हरी मिर्च सब डाल देंगे सुखी लाल मिर्च से फ्लेवर अच्छा आएगा और हरी मिर्च से थोड़ा सा मतलब तीखा पनाएगा लेकिन अच्छा लगता है अब चाहें तो कोई एक मिर्च भी यूज कर सकते हैं जब यह अच्छे से चटक जाए तब हम क्या करेंगे इसको हम इस खिचडी में डाल देंगे यह दिखिए मैंने इस खिचडी में डाल दिया और खिचडी में डाल के इसको हम तुरंद ढकन बंद कर देंगे ढकन बंद कर देने से क्या होगा जो घी, जीरा, हिंग, सबका फ्लेवर है न वो पूरा खिचडी में आ जाएगा तो 5 मिनिट के लिए हम डखकन बंद कर देंगे और 5 मिनिट बाद खोल के मैं दिखाती हूँ अभी आप इसको अच्छे से एक बर मिक्स कर लीजिए तो क्या होगा तड़का हमारा सारी खिचडी के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो चलिए सर्फ करते हैं इस खिचडी के साथ किसी भी चीज की जवरत नहीं होती है बस उपर से घी डालते हैं और दही के साथ ही खिचडी सर्फ किया जाता है मैं आपको बताई थी कि ये खिचडी मेरे लिए बहुत खास है क्यूंकि मैं जब प्रेगनेंट थी मेरा जब बेटा होने वाला था तो वहाँ पे मेरे एक दीदी थे जिन्होंने मुझे खिचडी खिलाया था और मैं उनको सिर्फ खिचडी वाले दिन नहीं दूसरे दिन भी उनसे मैं बोल-बोल के बना बना के खाती थी तो मैं उनको special thank you बोलूंगी और आप लोगों को request करूंगी कि आप लोगी खिचडी को जरूर एक बार try कीजिए और आप लोगों को कैसा लगा आप comment section में जरूर बताईए लेकिन मुझे ये खिचडी बहुत पसंद है मैं इसको बार बार बोल रही हूँ और आपको भी बोल रही हूँ आप फिर से इसको try कीजिए और आपको कैसा लगा जिली spice box के साथ जरूर सेयर कीजिए thank you